दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं आपको काफ बछड़ियों के सुरक्षा की छह कड़ियों के बारे में बताएंगे, जिससे कि उनका भविष्य का निर्माण हो पाएगा। तो सुरक्षा की छकड़ी, नाल, टीकाकरण, खुराक, दस्त, कृमिनाशक और दूध। कुछ ज़्यादा ही समझदार किसान बाज़ार से दुधारू पशुओं लाते हैं, लाने के बजाय बीमार पशु लेके आ जाते हैं, जबकि सही तरीका ये है कि घर पर ही बछड़ा होने का इंतज़ार किया जाए और घर के पशु का ही दुधारू बनाया जाए। प्रसव के दौरान बछड़े को बाहर आने में आधे घंटे से लेकर के चार घंटे का वक्त लगता है और ऐसे समय में यदि बछड़ा का पैर और सिर पहले बाहर आता है तो समझ लो कि प्रसव सामान्य है। लेकिन सिर्फ पैर बाहर आए तो खुद कुछ नहीं करना चाहिए, सबसे पहले अपने पशु चिकित्सक को बुलाना चाहिए। सुरक्षा की छकड़ी पहली कड़ी नाल से जुड़ी। जन्म के समय बछड़े को नाल या नाभि को बेस से दो इंच ऐसे काटना चाहिए कि इन्फेक्शन ना फैल पाए और नाल या नाभि काटने के बाद उसे टिनचर आयोडीन के घोल में ठीक से डुबा लो, अच्छे से उसकी गांठ लगा दो और 12 घंटे बाद उसे फिर से टिनचर आयोडीन में डुबा लो। टिंच, टिनचर आयोडीन का घोल कर देगा इन्फेक्शन का खाट खड़ी। ये थी सुरक्षा की पहली कड़ी। दूसरी कड़ी दूध से जुड़ी। प्रसव के बाद जो पहला दूध गाय देती है यानी colstraom यानी खीस, उसमें पोषक तत्वों का मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ध्यान रहे कि अगर पहले 2घन्टे में 2लिटर और अगले 12घन्टे के भीतर 2 और लीटर colstraom बछड़े को पिलाया जाए तो समझ लीजिए आप आपने भविष्य की ज़रूरी पोषक तत्व और प्रतिरोधक क्षमता की ताकत अपने बछड़े को दे दी है। और यही बछड़ा दूध ना पी पी रहा हो तो उसे आपको थन से दूध निकाल कर पिलाना चाहिए या फिर बोतल से दूध पिलाना होगा। प्रसव के बाद का पहला दूध मतलब पोषण और प्रतिरोधक का खड़ी, और यही है बछड़े की सुरक्षा का दूसरी कड़ी।
तीसरी कड़ी, नवजात बछड़े का जी, जीवित ना रहने का सबसे बड़ा कारण है डिवॉर्म, डिवॉर्मिंग, मतलब वर्म्स, कीड़े जो होते हैं उनको जो है चौदह दिनों के भीतर पशु को वर्म्स यानी कीड़े की हमले से बचाना ज़रूरी होता है। इसके लिए ज़रूरी दवाओं का डोज के साथ ही साथ किसी अच्छे डॉक्टर के देख रेख में छः महीने तक हर महीने वार्मिंग, डिवॉर्मिंग करानी या कृमिनाशक की प्रक्रिया को दोहराना चाहिए। यही है, यहीं से कीटाणुओं को मारो और करड़ी को टगरी बनाओ। यही है सुरक्षा की तीसरी कड़ी। सुरक्षा की चौथी कड़ी, दूध से, दूध के साथ साथ बच्चे को दो से आठ हफ्ते के उम्र में calfstarter देना शुरू कर देना चाहिए। calfstarter जो कि नवजात बच्चे के लिए विशेष भोजन, जो कि उनके असामान्य असामान्य शक्ति को बढ़ाकर अधिक ऊर्जा का निर्माण करती है। तो बछड़े को दो calfstarter की जड़ी बूटी, यही है सुरक्षा की चौथी कड़ी। पांचवी कड़ी, थन साफ न हो या स्वाद के चक्कर में बछड़ा ज़्यादा दूध पी जाए तो दस्त भी हो सकता है। ध्यान रहे कि बछड़े के शरीर में पानी की कमी बिल्कुल न हो पाए, उसे दो से चार लीटर इलेक्ट्रॉल का घोल ज़रूर पिलाएं और अपने नवजात बछड़े को दस्त से बचाओ और अपने बच्चों को दस्त से बचाओ। यही है पांचवी कड़ी। छठवीं कड़ी, पशु टीकाकरण। टीकाकरण पशु चिकित्सक के अनुसार जब जब जिस दिन टीके की आवश्यकता हो उसे समय पर कराना चाहिए। बिना नागा या देर किए लगवाइए और स्वस्थ खिलाते खिलखिलाते बछड़िया घर ले आइए। पशुओं की ईयर टैगिंग भी ज़रूर कराएं। यही है सुरक्षा की छठवीं कड़ी और यही है आपका आने वाला भविष्य का बछड़ी। थैंक यू, धन्यवाद।